Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Tally Prime की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Tally Prime में लेजर को configure कैसे करते हैं और लेजर में रहते हुए transaction से संबंधित क्या काम किये जा सकते हैं इसके पहले वाली वीडियो में आपने जाना था कि लेजर क्या है और Tally में लेजर कैसे देखते हैं आईए अब देखते हैं कि लेजर को configure करके किस तरह से देख सकते हैं उसके लिए सबसे पहले हम cache का लेजर ओपन कर लेते हैं अब F2 की प्रेस करके period चेंज कर लेते हैं अब लेजर को configure करने के लिए F12 प्रेस कर रहे हैं configuration menu में अनेक options दिखाई पढ़ रहे हैं इन इध्यान से पढ़ें और उसके बाद अच्छे से सीखने समझने के लिए इन options में से एक एक को yes या no करके और जिन options में सब options हैं उनमें से भी एक एक को select करके try करना चाहिए ऐसे करने से आपको ये ग्यात होगा कि कौन से option का report पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है अभी हम show narrations को yes कर रहे हैं और इसके बाद format of report में detailed की रहने दे रहे हैं और बाकी सबी options को yes कर रहे हैं सबसे आखिर में आप show running balance लिखा देख रहे हैं हम इसको भी yes कर रहे हैं इस option को yes करने से laser में हर voucher entry के बाद laser का जो balance होता है वो दिखाई पड़ता है चलिए इस configuration को accept कर लेते हैं देखिए अभी हमने जो भी changes किये थे उनका प्रभाव आप यहां देख सकते हैं अब यदि आप कोई दूसरा laser देखना चाहते हैं तो f4 प्रेस करें और list of lasers में से वो laser select करें हम cell से कम select कर रहे हैं यह देखिए cells का laser आ गया है यहां यदि आप किसी voucher को देखना चाहते हैं या उसमें कोई changes करना चाहते हैं तो उस पर जाकर enter press करें अब यह देखिए voucher open हो गया है यदि आप इसमें कुछ changes करना चाहते हैं तो जैसा कि हमने डे बुक वाली वीडियो में बताया था आप उस प्रकार से वो changes कर सकते हैं अब हम skip की किस आयता से बाहर आ रहे हैं यहां right side button bar में आप बहुत से options देख सकते हैं आईए इनके बारे में भी जान लेते हैं अपने ध्यान दिया होगा कि हमने gateway of tally पर दो companies open की थी यदि आप किसी भी कारण से दूसरी company का भी sales leisure देखना चाहते हैं F3 press करके दूसरी company select कर लें यह देखें दूसरी company का sales leisure दिखाई दे रहा है हम फिर से F3 press करके पहले वाली company पर वापस चलते हैं अभी हम जो report देख रहे हैं यह प्रति दिन के हिसाब से है यदि आप इसकी मन्थली समरी चाहते हैं तो F6 press करें यह देखें समरी महिनों के अनुसार आ रही है अब इससे बाहर आने के लिए escape की press करें अब यदि आप इस laser को register form में देखना चाहते हैं तो F8 press करें और जो process हमने आपको day book में बताई थी वो दोहरा लें यहां पर हम आपको एक महत्पुन बात और बता दें कि हमने day book part 3 वाली वीडियो में जो शॉटकट्स बताए थे जिनके list हम यहां पर भी दे रहे हैं वो सभी यहां भी उसी तरह काम करते हैं जिस तरह से day book में करते हैं किसी voucher को alter करने के लिए उस पर जाकर enter press करें वो voucher open हो जाएगा आप अपनी जरूरत की अनुसार उसमें changes करके उसे accept कर लें किसी voucher को delete करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और d press करें और फिर enter press करें किसी voucher को cancel करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और x press करें और फिर enter press करें पर यहां एक महतुपुन बात ध्यान रखें कि जब हम Daybook में किसी voucher को cancel करते हैं, तो वो cancelled voucher, Daybook में तो दिखाई पड़ता रहता है, पर जब हम Lager में किसी voucher को cancel करते हैं, तो वो Lager में से चला जाता है, यानि दिखाई नहीं पड़ता है, यदि आप उसे देखना चाहते हैं तो Daybook में जाकर देख सकते हैं, किसी भी voucher के बाद उसी प्रकार का अगले नंबर का voucher बनाने के लिए उस पर जाकर alter और A कीज प्रेस करें, या फिर किसी भी प्रकार का नया voucher लाने के लिए यानि add voucher के लिए alter और A प्रेस करें, किसी voucher का duplicate बनाने के लिए उस voucher पर जाक और टू प्रेस करें किसी निश्यत वाउचर नंबर के स्थान पर उसी नंबर का उसी टाइप का नया वाउचर बनाने के लिए यानि इंसर्ट वाउचर के लिए उस वाउचर पर जाकर और आई प्रेस करें किसी वाउचर को सिलेक्ट करने के लिए उस पर जाकर स्पेस बार और यदि आपने बहुत से vouchers select किये हुए हैं तो उन्हें एक साथ deselect करने के लिए skip की प्रेस करें दिखाई पड़ रहे सभी vouchers को एक साथ select करने के लिए control और space bar प्रेस करें selected vouchers को एक साथ deselect करने के लिए फिर से control और space bar प्रेस करें या स्केप की प्रेस करें, कुछ शॉटकट्स ऐसे भी हैं, जो हमने आपको डे बुक में नहीं बताये थे, वो यहां बता रहे हैं, त्यान रखें, यह लेजर की तरह ही डे बुक में भी समान रूप से उप्योगी हैं, सेल्स अकाउंट में आप तीन तरह के वाउचर्स देख रहे हैं, एक कैश, दूसरा बैंक, और तीसरे टाइप के वाउचर्स हैं हमारे कस्टमर्स के नाम की, अब यदि हम इन में से किसी एक ही तरह के वाउचर्स देखना चाहते हैं, जैसे हम सिर्फ कैश के वाउचर्स देखना चाहते हैं, तो बागी वाउचर्स यहां से हटाना होंगे, जिस वाउचर को हटाना चाहते हैं, उस पर जाकर उसे रिमूव करने के लिए, कंट्रोल औ और प्रेस करें ऐसे करते ही वो वाउचर स्क्रीन से हट जाएगा त्यान रखें यह वाउचर डिलीट नहीं हुआ है सिर्फ हाइड हो गया है यानि अभी यह चुप गया है इसी तरह हम दूसरे वाउचर भी हाइड कर देंगे देखिए अब यहां सिर्फ कैश के वाउचर से दिखाई पड़ रहे हैं और नीचे यहां उनकी टोटल भी दिखाई पड़ रही है अब यदि आप हाइड किये गए वाउचर को एक एक करके वापस लाना चाहते हैं तो कंट्रोल और यू प्रेस करके ला सकते हैं और यदि आप सभी हाइड किये गए वाउचर को एक साथ वापस लाना चाहते हैं तो आल्टर और यू कीश को प्रेस करें इसके पहले डेबुक वाली वीडियो में हम आपको एड़ वाउचर का उप्योग बता चुके हैं वो यहां भी काफी काम आता है जैसे हमारा कस्टमर बालाजी ट्रेडर्स आया और उसने पूछा कि मुझे कितना रुप्या आपको देना है अब यदि हम चाहें तो F4 प्रेस करके बालाजी ट्रेडर्स का लेजर उपन कर सकते हैं पर अभी हमने जो सेल्स अकाउंट ओपन किया हुआ है और उसमें हमें कुछ काम करना बाकी है तो हम गोटू में जाकर लेजर वाउचर के द्वारा बालाजी ट्रेडर्स का लेजर उपन कर लेते हैं लेजर उपन करने के बाद वर्ष के प्राड़म से लेकर हमने जहां तक ट्रांसिक्शन्स रिकॉर्ड किये हैं उस तारीख तक के पीरेट का लेजर देखने के लिए F2 की प्रेस करके फ्रॉंग और टू दोनों जगर स्पेस बार और फिर एंटर प्रेस करके तारीख खटा देंगे फिर बैलेंस देखकर हमने कस्टमर से कहा कि पांच लाक रुपए लेना है उसने कहा ये नकद रुपए लो और रसीद बना दू तो चलिए हम यहीं पर रसीद बना देते हैं उसके लिए पहले और और एक इस को प्रेस करेंगे अकाउंटिंग वाउचर क्रियेशन स्क्रीन आ रही है रिसीट वाउचर के लिए F6 प्रेस करें F2 प्रेस करके आज की डेट डाल दें CR में पार्टी नेम सेलक करें ऐसा करते ही करेंट बैलेंस में हमें कस्टमर से जो अमाउंट लेना है वो दिखाई पढ़ रहा है अमाउंट डालें अमाउंट डालकर जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं देखिए पहले जो बैलेस दिखाई पढ़ रहा था वो अब चेंज हो गया है DR में हम कैश सेलेक कर रहे हैं अब नेरेशन डालें और एकसेप्ट करनें अभी हमने जो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड किया है अगर वो पार्टी के लेजर में दिखाई पढ़ रहा हो तो ठेक और यदि दिखाई नहीं पढ़ रहा हो तो लेजर का पीरियर चेंज करके आखिरे ट्रांजेक्शन तक का पीरियर सेलेक कर लें इसा करते ही हमने जो रिसीट वाउचर बनाया होगा वो दिखाई पढ़ने लगेगा उसपर जाकर एंटरप्रेस करें यह दिखिये हमने जो वाउचर बनाया था वो दिखाई पढ़ रहा है अब यदि आपको कस्टमर को रसीद का प्रिंट देना है तो वो print option की सहायता से निकाल सकते हैं इसी तरह मान लिए जिए अब हम rent account में ये देखना चाहते हैं कि हमने अपने office का rent कब तक का दिया हुआ है और उसके साथ ही हम अगले महा के rent के entry भी करना चाहते हैं तो इसके लिए पहले हम F4 प्रेस करके rent account सेलेक कर लेते हैं फिर alter और F2 प्रेस करके वर्ष के शुरुआत से लेकर आखिरी transaction तक के लिए from और 2 में जो तारीख है उसे space पर और enter प्रेस करके तारीख हटा देंगे अब आखिरी voucher पर जाकर alter और 2 प्रेस करेंगे इसे ये होगा कि हमारे आखिरी voucher के duplicate आ जाएगी जिससे हमें 2 लाग होंगे पहला यहां हमने जो आखिरी rent दिया है वो दिखाई पड़ रहा है और दूसरा हमें duplicate voucher मिल गया है जिसवे हम जरूरी changes करके नया voucher बना लेंगे यह हमने जरूरी changes कर दिये हैं अब इसे accept कर लेते हैं इसी तिरह हम लेजर पर रहते हुए किसी भी voucher का duplicate बना कर उसका उपयोग कर सकते हैं और अपना समय बचा सकते हैं यहां पर हम आपको यादे ला दें कि हमने sales account का लेजर open किया हुआ था और हम उस पर कुछ काम करने वाले थे पर इसे बीच कुछ दूसरे काम आ गए जिने हमने बगैर sales account बंद किये go to की सहायता से दूसरे लेजर open करके कर लिया है अब हम वापस escape की प्रेस करके sales account पर चलते हैं और उसमें जो भी काम बाकी था वो कर लेते हैं तो इस वीडियो में आपने जाना कि लेजर में configuration कैसे करते हैं और लेजर में रहते हुए transactions से संबंधित क्या काम किये जा सकते हैं अगली वीडियो में हम आपको inventory books के अंतरगेत आने वाली बहुत ही महतुपून reports, stock item summary के बारे में बताएंगे